हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 309 के बारे में। याद रखें आप ये कि ये जो धारा है ये CrpC की धारा 309 है, ये आईपीसी की धारा 309 नहीं है। आईपीसी की धारा 309 में जो है आत्महत्या से संबंधित बातें बताई गई हैं, आत्महत्या के लिए दंड के प्रावधान किए गए हैं। लेकिन CrpC की धारा 309 क्या कहती है इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको CrpC का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं CrpC की धारा 309 के बारे में। ये कहती है कि कार्रवाई का मुल्तवी किया जाना या कार्रवाई का स्थगित किया जाना। कार्रवाई का स्थगित किया जाना मतलब कार्रवाई को कुछ समय के लिए रोक दिया जाना। न्यायालय जो है कार्रवाई को कुछ समय के लिए रोक सकता है, लेकिन यदि गंभीर मामले हैं तो दिन प्रतिदिन, या ये कहें कि किसी भी मामले में यदि आपराधिक मामले हैं तो उन सभी में कार्रवाई जो है दिन प्रतिदिन चलती रहनी चाहिए और यथासंभव शीघ्रता से कार्रवाई को निपटाया जाना चाहिए, ये कहा गया। लेकिन किसी मामले में होता क्या है कि कभी-कभी कार्रवाई को मुलतवी किया जाता है, कार्रवाई को स्थगित किया जाता है, या कहें कि कार्रवाई को कुछ समय के लिए रोक दिया जा सकता है। यदि ऐसा न्यायालय द्वारा किया जाता है तो न्यायालय को इन मामलों में, यानी कि कार्रवाई को यदि रोका गया है तो किन कारणों से कार्रवाई को रोका गया है उन कारणों को लेखबद्ध करना आवश्यक होगा, यानी कि उसको लिख के रखना पड़ेगा कि भैया क्यों कार्रवाई को रोका गया। हम कानूनी लैंग्वेज में यानी कि किताबी लैंग्वेज में भी इसका अध्ययन एक बार पढ़ कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं इसको कि क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है कि प्रत्येक जांच या विचारण में कार्रवाई यथासंभव शीघ्रता से निपटाई जाएगी और विशिष्टता जब साक्षियों की साक्ष्य प्रारंभ हो जाए एक बार, यानी कि एक बार साक्षियों की साक्ष्य आरंभ हो जाती है तो वह सभी साक्षियों की साक्ष्य हो जाने तक दिन प्रतिदिन तक जारी रखी जाएगी। जब तक ऐसे कारणों कारणों से जो लेखबद्ध किए जाएंगे न्यायालय अगले दिन से परे के लिए उसे स्थगित करना आवश्यक समझे। यानी कि दिन प्रतिदिन जब साक्षियों की साक्ष्य आरंभ हो गई है तो दिन प्रतिदिन साक्षियों की साक्ष्य ली जाएगी। लेकिन यदि मान लेते हैं कि कल के लिए कोई साक्ष्य ली जानी है और उसको टाल करके दो चार दिन के लिए टाला जाना है, दो चार दिन के लिए रोका जाना है, तो फिर ऐसे कारणों को लेखबद्ध किया जाएगा कि भैया दो चार दिन के लिए उसको, उस कार्रवाई को क्यों रोका गया है, ऐसे कारणों को लेखबद्ध किया जाएगा। पॉइंट नंबर दो कहता है कि यदि न्यायालय किसी अपराध का संज्ञान करने या विचारण करने के, के आरंभ होने के पश्चात, यानी कि एक बार कार्रवाई आरंभ हो गई उसके पश्चात, यह आवश्यक या उचित समझता है कि किसी जांच या विचारण का प्रारंभ करना मुलतवी कर मुलतवी कर दिया जाना या उसे स्थगित कर दिया जाना, या ये कहें कि कुछ समय के लिए उसको रोक दिया जाना आ, कुछ समय के लिए यदि उसको रोक दिया जाना है तो ऐसे समय में ऐसे कारणों को जो लेखबद्ध किए जाएंगे, ऐसे निर्बंधों पर जैसा न्यायालय ठीक समझे उतने समय के लिए जितना वह उचित समझे मुलतवी या स्थगित कर सकता है। यानी कि उसको कुछ समय के लिए रोक सकता है, लेकिन कब? न्यायालय जो है ऐसे कारणों को लेखबद्ध करेगा जिन कारणों की वजह से उसको रोका गया है, ऐसे निर्बंधों को लिखेगा जिन निर्बंधनों के आधार पर उसको रोका गया है, और कितने समय के लिए उसको रोका गया है ऐसे कारणों को भी लिखेगा। और यदि अभियुक्त जो है अभिरक्षा में है तो उसे वारंट द्वारा प्रतिपेषण कर सकता है। यानी कि यदि अभियुक्त को अभिरक्षा में रखा गया है तो उसको वापस से जो है जेल भेजने की प्रक्रिया कर दी जाएगी कि वापस उसको भेज दिया जाएगा, भैया तुम जेल में ही जाओ अभी, क्योंकि कार्रवाई को कुछ समय के लिए रोका गया। अब यदि इसमें एक बात और लिखी है कि परंतु कोई मजिस्ट्रेट अभियुक्त को इस धारा के अधीन एक समय में पंद्रह दिन से अधिक अवधि के लिए अभिरक्षा में प्रतिपेषण न करेगा। यानी कि पंद्रह दिन तक कार्रवाई को स्थगित किया जा सकता है, पंद्रह दिन से अधिक कार्रवाई को स्थगित नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि अभियुक्त यदि अभिरक्षा में है तो उसको पंद्रह दिन से ज़्यादा अभिरक्षा में नहीं रखा जाएगा इस धारा के अंतर्गत। यानी कार्रवाई को रोका जा सकता है, लेकिन क्या है, एक दो दिन में ही उसकी कार्रवाई की जानी। लेकिन यदि कार्रवाई को रोका गया है और अभियुक्त अभिरक्षा में है तो उसको पुनः अभिरक्षा में भेजा गया है तो पंद्रह दिन से अधिक अवधि के लिए उसको नहीं भेजा जाएगा। यानी कि पंद्रह दिन की तारीख तो फिर लगेगी लगेगी। परंतु यह और कि जब साक्षी हाजिर हो तब उनकी परीक्षा किए बिना स्थगन या मुलतवी करने की मंजूरी विशेष कारणों के बिना जो लेखबद्ध किए जाएंगे नहीं दी जाएगी। यानी कि कोई साक्षी, कोई गवाह हाजिर हो गया है न्यायालय में और हाजिर होने के पश्चात कार्रवाई को स्थगित नहीं किया जाएगा, यानी कि कार्रवाई को फिर आगे नहीं बढ़ाया जाएगा, उसको रोका नहीं जाएगा, तारीख आगे नहीं दी जाएगी। क्यों? क्योंकि जब साक्षी उपस्थित हो गया है तो फिर उसकी साक्ष्य ली जाए, साक्ष्य नहीं ली जाती है तो ऐसे कारणों को लेखबद्ध किया जाएगा कि भैया किस कारण से साक्षी की साक्ष्य नहीं ली गई है। आ, तो ये हो गई बातें, अपन ने इसमें आ, सारी बातें कर ली। लेकिन इसमें एक बात और है कि परंतु यह और भी कि स्थगन केवल इस प्रयोजन के लिए मंजूर नहीं किया जाएगा कि वह अभियुक्त व्यक्ति को उस पर अधिरोपित किए जाने प्रस्थापित दंडादेश के विरुद्ध दर्शित करने में समर्थ बनाए। यानी कि स्थगन जो होगा वो इसलिए नहीं किया जाएगा कि भैया जो दंडादेश के विरुद्ध जो है उसको समर्थ बनाने के लिए, यानी कि अभियुक्त के मामले को ज़्यादा समर्थ बनाने के लिए रोका जाए, ऐसा नहीं किया जाएगा। इसमें दो स्पष्टीकरण किए गए हैं, पॉइंट नंबर एक और पॉइंट नंबर दो। इसके स्पष्टीकरण को भी हम समझ लें। पॉइंट नंबर एक कहता है कि यदि यह संदेह करने के लिए पर्याप्त साक्ष्य प्राप्त कर लिया गया है कि हो सकता है कि अभियुक्त ने अपराध किया है और यथासंभव संभाव्य प्रतीत होता है कि प्रतिपेषण करने पर अतिरिक्त साक्ष्य प्राप्त किया जा सकता है, तो यह प्रतिपेषण करने का उचित आधार होगा। यानी कि किसी अभियुक्त को प्रतिपेषण में भेजा गया है, यानी कि वापस से उसको अभिरक्षा में भेजा गया है, तब ऐसे समय में यदि ये लगता है न्यायालय को कि भैया इस, ये जो अभियुक्त है इसी ने अपराध किया है और संभवतः यह है कि इसने अपराध किया ही है, तब ऐसे समय में उसको यदि जेल भेजा जा रहा है तो इसमें फिर कोई गलत बात नहीं है, यानी कि फिर उसका वो ये माना जाएगा कि ये उसके लिए एक उचित कारण है। ये स्पष्टीकरण दे दिया। दूसरा स्पष्टीकरण और दे दिया कि जिन निर्बंधनों पर कोई स्थगन या मुलतवी करना मंजूर किया जाता है तो उसके अंतर्गत समुचित मामलों में अभियोजन या अभियुक्त द्वारा खर्चों का दिया जाना भी है। यानी कि किसी कार्रवाई को स्थगित किया गया है, कुछ समय के लिए रोक दिया गया है या कार्रवाई को मुलतवी किया गया है, ये तीन चीज़ें आप समझ लें। मुलतवी एक जो है उर्दू शब्द है, स्थगन जो है ये एक हिंदी शब्द है। तो और यदि हम अपनी लैंग्वेज में समझें तो कार्रवाई को कुछ समय के लिए रोक दिया जाना। तो इस तरह से इन तीनों शब्दों को हम समझेंगे। इसके अलावा में क्या लिखा हुआ है, ये हमने पढ़ ही लिया है कि यदि अभियुक्त या अभियोजन के खर्चों का, का दिया जाना उसमें शामिल होगा, किन मामलों में, यदि स्थगन किया जाना है तो उसमें ये कारण भी एक उचित कारण माना जाएगा। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया CrpC की धारा 309 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको CrpC का अगला वीडियो भी मिलेगा। CrpC, आईपीसी और भारतीय संविधान से रिलेटेड संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।